आज हम इस वीडियो में स्वराज के उन तमाम ट्रैक्टरों के बारे में डिटेल में बात करेंगे जो भारत मार्केट में सेल होती है। क्या फीचर्स है, क्या पावर ऑफर करता है, क्या कीमत रहने वाली है, ट्रैक्टर लेने के लिए आपको कितना डाउन पेमेंट देना होगा, ईएमआई कितना होगा, वो सारी जानकारी इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। मैं धीरज कुमार, आप देख रहे हैं India Motor Car. आपको कौन सा ट्रैक्टर पसंद है या किसी ट्रैक्टर की पूरी जानकारी चाहते हैं तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं। स्वराज कंपनी की स्थापना सन 1972 में की गई थी। आज भारत मार्केट में स्वराज 15 एचपी से लेके 70 एचपी तक की ट्रैक्टर को बनाता है। और सबसे बड़ी बात, ये स्वदेशी कंपनी है और इसका मैन्युफैक्चर प्लांट भारत के अंदर ही होता है। स्वराज ट्रैक्टर को हमने एचपी के अनुसार से बांटा है ताकि आप बेहतर तरीके से समझ पाएँ। 15 एचपी से 30 एचपी, 30 से 40, 40 से 50, 50 से 60 और 60 से 70 एचपी के ट्रैक्टर। 60 से 70 एचपी के ट्रैक्टर में स्वराज तीन मॉडल लेकर आता है, जिसमें पहला है 960 FE, जिसकी कीमत आठ लाख पचास हजार रुपये रखी गई है। इस ट्रैक्टर में फोर व्हील का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। नौ सौ तिरसठ एफ ई की आठ लाख सत्तर हजार रुपये कीमत रखी गई है। इसके साथ इसमें फोर व्हील का भी ऑप्शन मिल जाता है, जिसकी कीमत दस लाख पचास हजार रुपये है, जो टू व्हील से एक लाख अस्सी हजार रुपए ज्यादा पे करना होगा। स्वराज 969 FE model two wheel की कीमत नौ लाख चालीस हजार रुपए रखी गई है और फोर व्हील में ग्यारह लाख पैंतीस हजार रुपए, जो एक लाख पंचानवे हजार रुपए ज्यादा है टू व्हील से। फीचर्स में जहां 960 एफ ई पचपन एच पी के साथ आता है और 3480 सीसी का पावर जनरेट करता है, साथ ही इक्यावन एचपी का पीटीओ पावर निकाल कर देता है। नौ सौ तिरसठ एफ ई साठ एचपी का ट्रैक्टर है, जो 3478 सीसी का इंजन और तिरपन एचपी का पीटीओ पावर निकाल के देता है। स्वराज 969 एफ ई मॉडल पैंसठ एचपी का ट्रैक्टर है, जो 3478 सीसी का पावर निकालता है और अंठावन एचपी का पीटीओ पावर देता है। स्वराज का सबसे ज्यादा पॉपुलर और सबसे ज्यादा पसंद की जाने वाली ट्रैक्टर स्वराज 855 एफ ई मॉडल, जहां इसकी टू व्हील कीमत आठ लाख दस हजार रुपये रखी गई है और इसमें आपको फोर व्हील का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसकी कीमत नौ लाख नब्बे हजार रुपये है, जो एक लाख अस्सी हजार रुपये महंगा मिलता है। साथ ही इसमें 855 में डी टी प्लस मॉडल देखने को मिलता है, जिसकी कीमत सात लाख नब्बे हजार रुपये है। क्या कुछ अंतर है आगे आपको बताते हैं। स्वराज 855 एफ ई बावन एच पी के साथ आता है और साथ ही 855 डी टी प्लस भी बावन एच पी का है। दोनों में सीसी पावर भी सेम देखने को मिलता है, 3308 सीसी का। वहीं अंतर इसका पीटीओ पावर में निकल के आता है, जहां पीटीओ पावर 855 एफ ई का बयालीस एचपी और डी टी प्लस का चौवालीस पॉइंट सात एच पी का देखने को मिलता है। स्वराज अपने 40 से 50 एचपी के कैटेगरी पे सबसे ज़्यादा मॉडल देता है। इस श्रेणी में 6 ट्रैक्टर देखने को मिलते हैं, जिसमें पहला है स्वराज आठ सौ इकचालीस एक्स एम मॉडल, जिसकी कीमत छः लाख पचपन हज़ार रुपये रखी गई है। स्वराज आठ सौ तिरालीस एक्स एम की कीमत छः लाख सत्तर हज़ार रुपये है, जो एक्स एम आठ इकचालीस से पंद्रह हज़ार रुपये महंगा मिलता है। आठ तिरालीस X M O S M model छः लाख चालीस हज़ार के साथ आता है।
साथ ही सात सौ चौवालीस एफ ई मॉडल सात लाख चालीस हजार रुपए के साथ आता है और इसमें फोर व्हील का भी ऑप्शन देखने को मिलता है जो आठ लाख पचपन हजार रुपए के साथ आता है, जो टू व्हील से एक लाख ग्यारह हजार रुपए महंगा मिलता है। स्वराज सात सौ चौवालीस एक्स एम मॉडल भी देखने को मिलता है जिसकी कीमत सात लाख उनचास हजार रुपए रखी गई है। सात सौ चौवालीस में पटेटो एक्सपर्ट के नाम से एफ ई मॉडल भी देखने को मिलता है जिसकी कीमत सात लाख बीस हजार रुपए रखी गई है। जहां आठ सौ इकचालीस एक्स एम पैंतालीस एच पी के साथ सत्ताईस सौ तीस सीसी के साथ आता है। साथ ही पीटीओ एचपी आपको इसमें चौंतीस पॉइंट नाइन लगभग पैंतीस एचपी का पीटीओ पावर ये निकाल कर देने वाला है। स्वराज आठ सौ तिरालीस एक्स एम बयालीस एचपी का ट्रैक्टर है। इसमें भी सेम आपको सत्ताईस सौ तीस सीसी का ही पावर देखने को मिलता है, लेकिन पीटीओ आपको अड़तीस पॉइंट चार एचपी का मिलता है। आठ सौ तिरालीस x M O S M model पैंतालीस एचपी का ट्रैक्टर है जो सत्ताईस सौ तीस सीसी का ही इंजन देता है, लेकिन इसमें पीटीओ पावर आपको ज़्यादा मिलता है अड़तीस सौ चालीस एचपी का। स्वराज सात सौ चौवालीस एफ ई मॉडल अड़तालीस एचपी का ट्रैक्टर है जो इकतीस सौ छत्तीस सीसी का पावर जनरेट करता है और साथ ही सैंतीस एचपी का पीटीओ पावर निकाल के देता है। इसके अलावा स्वराज सात सौ चौवालीस एक्सएम और पटेटो एक्सपर्ट दोनों ही अड़तालीस एचपी का ट्रैक्टर है, जहां दोनों में सैंतीस पॉइंट चार एचपी का पीटीओ पावर निकाल के देता है, लेकिन अंतर आता है इसके सीसी पावर में, जहां सात चौवालीस एक्सएम तैंतीस सौ आठ सीसी और पटेटो एक्सपर्ट इकतीस सौ छत्तीस सीसी के साथ आता है। इसके बाद हम आते हैं तीस से चालीस एचपी की श्रेणी में, जहां स्वराज में चार मॉडल देखने को मिलते हैं, जिसमें पहला है आठ सौ चौंतीस एक्सएम जिसकी कीमत पाँच लाख साठ हजार रुपए, दूसरा है सात सौ पैंतीस एफ ई मॉडल छह लाख बीस हजार रुपए, जो आठ चौंतीस एक्सएम से साठ हजार रुपए महंगा मिलता है। अब ये साठ हजार महंगा आप किस लिए देंगे, आगे हम डिटेल में बात करेंगे। स्वराज सात सौ पैंतीस एक्सएम मॉडल छह लाख पैंतीस हजार के साथ आता है और सात पैंतीस एक्स टी मॉडल छह लाख पचास हजार रुपए में आता है, जहां आठ चौंतीस एक्सएम मॉडल पैंतीस एचपी का इंजन पच्चीस सौ उनतीस सीसी के साथ उनतीस एचपी का पीटीओ पावर निकाल के देता है। वहीं सात सौ पैंतीस एफ ई मॉडल चालीस एचपी के साथ सत्ताईस सौ चौंतीस सीसी जो बत्तीस पॉइंट छह एचपी का पीटीओ पावर निकाल के देता है। सात पैंतीस एक्सएम मॉडल पैंतीस एचपी और सात पैंतीस एक्सटी मॉडल चालीस एचपी के साथ आता है। दोनों में ही समान सत्ताईस सौ चौंतीस सीसी का ही पावर देखने को मिलता है, लेकिन अंतर आता है इसके पीटीओ पावर में, जहां सात पैंतीस एक्सएम मॉडल उनतीस सौ सात एचपी का और सात पैंतीस एक्सटी मॉडल बत्तीस पॉइंट छह एचपी का पीटीओ पावर निकाल के देता है। स्वराज छोटे किसानों के लिए भी बहुत ज्यादा मॉडल देता है, जिसमें टू व्हील और फोर व्हील दोनों ऑप्शन मिल जाते हैं। स्वराज का सबसे छोटा मॉडल आता है सात सत्रह, जिसकी कीमत तीन लाख तीस हजार रुपए रखी गई है। स्वराज सात सौ चौबीस एक्सएम मॉडल की कीमत चार लाख बीस हजार, जो सात सत्रह से नब्बे हजार रुपए महंगा मिलता है। सात चौबीस एक्सएम में और चैट एनटी के नाम से मॉडल आता है, जिसकी कीमत चार लाख अस्सी हजार रुपए है। सात चौबीस एक्सएम और चैट के नाम से पांच लाख पांच हजार रुपए इसकी कीमत रखी गई है। सात चौबीस एक्सएम मॉडल जिसकी कीमत पांच लाख पांच हजार रुपए रखी गई है। स्वराज में सात चौबीस एफ ई मॉडल आता है, जो फोर व्हील के साथ आता है, जिसकी कीमत पाँच लाख दस हज़ार रुपये है, और स्वराज आठ पच्चीस एक्सएम मॉडल जिसकी कीमत पाँच लाख बीस हज़ार रुपये रखी गई है। फीचर में जहां स्वराज का सात सत्रह पंद्रह एच पी तेईस सौ सीसी और नौ पीटीओ पावर के साथ आता है, तो वहीं स्वराज का सात चौबीस एक्सएम मॉडल पच्चीस एच पी के साथ अट्ठारह सौ चौबीस सीसी और बाईस एच पी का पीटीओ पावर निकालता है। सात चौबीस एक्सएन ऑर्चर्ड एंटी मॉडल तीस एच पी का ट्रैक्टर होता है, जो सेम अट्ठारह सौ चौबीस सीसी लेकिन पीटीओ इसमें इक्कीस पॉइंट एक एच पी का देखने को मिलता है। स्वराज सात सौ चौबीस ऑर्चर्ड का पच्चीस एचपी का इंजन देखने को मिलता है, जो सेम अट्ठारह सौ चौबीस सीसी ही निकालता है, लेकिन इक्कीस सौ एक एचपी का पावर दे पाता है। स्वराज में सात चौबीस एफ ई मॉडल और आठ पच्चीस एक्स एम मॉडल दोनों ही पच्चीस एचपी के ट्रैक्टर है और दोनों में ही लगभग इक्कीस साढ़े इक्कीस एचपी का पीटीओ पावर निकाल के देता है। इसमें अंतर इंजन पावर में देखने को मिलता है, जहां सात चौबीस एफ ई मॉडल अट्ठारह सौ तेईस सीसी के साथ और आठ पच्चीस एक्स एम मॉडल पंद्रह सौ सैंतीस एचपी के साथ आता है। ये तो रहे वो स्वराज के सारे ट्रैक्टर जो अब भारत मार्केट में सेल होते आ रहे हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी? उम्मीद करते हैं आप सभी ट्रैक्टर के प्राइस अब आपको मालूम चल चुके होंगे। जब भी आप कभी डीलिंग में बैठे तो ये प्राइस का हमेशा ध्यान रखें ताकि आप ज़्यादा पैसे ना पे कर पाएँ। ऐसी नॉलेज भरी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसी कोई नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।